Hello friends, I am Aprati, welcome back to our channel plantss space. आज हम Pots पर पेंट करने को लेकर आपसे कुछ बातें शेयर करेंगे। ये सीमेंटेड Pots हैं जिनको हमने पेंट किया है और कौन से पेंट का यूज़ किया है ये भी आपसे शेयर करेंगे। तो किसी भी कंपनी का पेंट ले सकते हैं, यहाँ पर कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं किया जा रहा है, लेकिन उसमें आप टेराकोटा लीजिए तो वो बेस्ट होता है, क्योंकि इसमें शाइनिंग ज़्यादा नहीं होती है, जो कि गमलों पर बहुत खूबसूरत लगती है। तो ये टेराकोटा जो होता है ये आप मिट्टी के गमलों पर भी कर सकते हैं, सीमेंटेड Pots पर भी कर सकते हैं, लेकिन मिट्टी के गमलों पर पेंट करने को लेकर एक वीडियो हमने शेयर की हुई है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप ज़रूर चेक कीजिए। तो सबसे पहले इसको ओपन करते हैं और इसको एक बार किसी स्टिक ले लीजिए आप, कोई बेकार स्टिक हो उससे आप इसको मिक्स कर लीजिए अच्छे से, क्योंकि ऊपर की तरफ इसमें ऑयल भी होता है, वाटर भी होता है, तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो ये थोड़ा सेट हो जाएगा। और इसको नापने के लिए, मेज़र करने के लिए कोई भी आप बर्तन ले सकते हैं या कोई भी कप ले सकते हैं। तो हमने ये एक वेस्ट कप लिया है, इससे इसको हम नापेंगे पहले कि कितना, थोड़ा सा लीजिए शुरू में, जब आप फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहे हैं तो आप पहली बार में थोड़ा सा ही लीजिए। तो हमने वन कप लिया है और अब इसमें वाटर ऐड करते हैं।
तो आपने जो भी पेंट लिया है एक बार पेंट शॉप पर पता ज़रूर कीजिए कि उसमें हमें कितना वाटर ऐड करना है। तो ये हम जैसे कि शुरू में हमने इसमें two and half cup water add किया था, लेकिन वो थोड़ा ज़्यादा हो गया था। तो उससे क्या होता है, पेंट ज़्यादा जो लिक्विड है वो बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा, तो वो सही नहीं है। तो इसीलिए शुरुआत में आप कम पानी का ही प्रयोग कीजिए। तो फिर बाद में हमने क्या किया, एक कप पेंट में दो कप पानी ऐड किया तो वो ठीक हो गया था मिक्सचर। तो इसमें हमने थोड़ा सा पेंट और ऐड कर दिया था क्योंकि ये ज़्यादा पतला हो गया था। तो ये जब आप पॉट पर इसको करते हैं पेंट तो वो होता नहीं है, वो नीचे की तरफ बहने लगता है, तो वो सही नहीं होता है। इसीलिए शुरू में आप थोड़ा ही पानी ऐड कीजिए, फिर अगर आपको थोड़ा गाढ़ा लगता है, वो थिक लगता है, तो आप इसमें वाटर ऐड कर सकते हैं। और इस तरह से फिर से इसको मिक्स कर देते हैं। ब्रश आप कोई भी ले सकते हैं। शुरू में हमने इसमें बड़ा वाला ब्रश यूज़ किया था, लेकिन फिर हमने सोचा कि छोटे ब्रश से एक बार ट्राई करते हैं, तो छोटा ब्रश ज़्यादा अच्छे से वर्क किया। तो सबसे पहले ब्रश का यूज़ करने से पहले एक बार उसको अच्छी तरह से सोक कर लेंगे, एक तरह से पानी में इसको भिगा लेंगे, तो क्या है होता है कि जो पेंट होता है वो ज़्यादा अच्छे से वर्क कर पाता है। अब इसको ट्राई करते हैं। तो देखिए ये वो फर्स्ट वाला मिक्सचर है जो कि हमने एक कप पेंट में ढाई कप पानी मिलाया था, यानी कि टू एंड हाफ कप पानी ऐड किया था हमने वन कप पेंट में। तो ये देखिए इस तरह से ये लिक्विड ज़्यादा ही, कुछ ज़्यादा ही पतला हो गया था, तो ये रुक नहीं रहा था। और वैसे भी फर्स्ट टाइम में ऐसा हो जाता है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो शुरू में आप थोड़ा हल्का ही पानी यूज़ कीजिए। तो आप चाहें तो दो या तीन कोट भी कर सकते हैं। हमने जब ये ट्राई किया तो हमें एक कोट तो जो होता है, क्योंकि ये जो सीमेंटेड Pots होते हैं इसमें एक लेयर जो है ये सीमेंट की बना देते हैं ऊपर से, तो ये काफ़ी चिकनी हो जाती है। तो इस पर जब आप फर्स्ट कोट करते हैं तो इतना ज़्यादा खूबसूरत नहीं लगता है, तो इस पर सेकंड या थर्ड कोट करना ज़रूरी होता है। तो जो पेंट है वो निखर कर आता है, अच्छा लुक आता है उसमें।
तो टेराकोटा की बात करें तो इसमें हल्का सा मैट लुक होता है, यानी कि रफनेस होती है हल्की सी। और जो आप दूसरे पेंट्स लेंगे तो उसमें थोड़ी शाइनिंग होती है। तो पेंट्स में जब आप जो पेंट होता है, जब आप पॉट्स पर करते हैं और उसमें शाइनिंग होती है तो वो इतना ज़्यादा खूबसूरत नहीं लगेगा, क्योंकि सारा ध्यान जो है वो पॉट्स पर जाएगा, गार्डन में Plants पर तो जाएगा ही नहीं, तो वो सही नहीं है। टेराकोटा बेस्ट होता है। तो हमने सेकंड टाइम में ये लिया है छोटा वाला ब्रश। तो फर्स्ट कोट हमने दूसरे पॉट पर कर दिया है। अब देखिए सेकंड कोट कर रहे हैं तो सेकंड कोट में जो है पेंट सही से निखर कर आया है। बहुत ही प्यारा फिनिशिंग आई है इसमें, बहुत अच्छा लगा ये। और बड़े पेंट, जो बड़ा ब्रश था उससे इतना अच्छा नहीं हो रहा था जितना अच्छा ये छोटे ब्रश से हुआ और काफ़ी जल्दी हो गया। एक काम और कीजिए, अगर आपको नीचे जैसे कि दाग लग जाते हैं जब हम पेंट करते हैं तो, तो नीचे की तरफ आप इसमें न्यूज़पेपर रख सकते हैं। तो उससे क्या होगा, जो आपका टेरेस है अगर वहाँ पर आपने फर्श डलवाया हुआ है या टाइल्स लगी हुई हैं तो उस पर वो निशान नहीं पड़ेंगे और वो सही रहेगा। तो आप नीचे न्यूज़पेपर ज़रूर रख लीजिए एक बार। तो हमारे सारे पॉट्स तैयार हैं और ये पेंट हमने केवल सीमेंटेड पॉट्स पर ही किया है, क्योंकि मिट्टी के गमलों पर हमने एक वीडियो शेयर की हुई है, आप ज़रूर चेक कीजिए। तो सीमेंटेड पॉट पर ही हमने किया है, बाकी आप मिट्टी के गमलों पर भी इनको कर सकते हैं, अच्छा होता है। तो जैसे कि ये वन लीटर का जो हमारा पेंट था, इसमें हमने हाफ लीटर ही यूज़ किया है लगभग, और इसमें थर्टी फाइव पॉट्स हो चुके हैं पेंट, जो कि लगभग डबल कोट हो चुका है सभी पर। और आप देख सकते हैं कि ये आधा जो है अभी बचा हुआ है, यानी कि आधे पेंट में पैंतीस पॉट्स हो चुके हैं डबल कोट में। यानी कि पूरा जो ये वन लीटर पेंट है ये लगभग सत्तर से पिछहत्तर गमले पेंट कर सकता सकता है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, और कोई क्वेरी है, क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में पूछिए, हम जल्दी से जल्दी आंसर करने की पूरी कोशिश करेंगे। Thank you.